मेरी चैनल के वीडियोज देखके बहुत सारे लोग बाइक चलाना सिखतें लिकिन जब बात आता है पेट्रोल पम्प जाने का तो उनको अईडिया नहीं होता है, जिसके वज़े से पेट्रल पम्प वाले लोग बहुत सारे लोगो Ale llegar up best नमस्ते दोस्तो और वेलकम टू मैं चैनल आज मैं एक नया सीरीज चालो करना चाहरा हूँ और आप लोग सब लोग मेरा इस सीरीज में हल्प करोगे और यह सीरीज का नाम है आपको तो आपके राइट्स क्या है तो इस वीडियो में अपको एक से एक डिटेल बता हूँगा और तो ट्रा करना की आप ये वीडियो एंट तक देखो और मेरे चानल पर सब्सक्राइब करदेना अगर आपने नहीं किया है तो तो जगते इससेल क् Об 있어요 duty करता है कि की तरी के से चैप किया जाब डिश्प्लेश के सकते हो यह आप कि सच सही है कि नहीं जो भी आमाउंट मुझे मिला है वो तो उसके रिगार्डिंग हर एक पेट्रोल पंप पे कम से कम पास लिटर का क्या है नहीं होना चीए जिसमें वो लोग पास लिटर एड़ करने के बाद आप चेक कर सकते हो कि सही है कि नहीं तो 10 कि अचिए नहीं होती है तो आप इसके रिगार्डिंग कर सकते हो और अगर नई होती है तो आप इसके रिगार्डिंग कर सकते हो आप नीचे लिक्ते रहेगा आप वो वेबसाइड पर जाके कंप्लेंड कर सकते हो तो सबसे पहला चीज यह है कि जबी आप कई किसी भी पेट्रॉल पंप जाते हो तो वह आपको फ्री एर प्रोवाइड करना चाहिए यानि कि अगर मेरे टायर में हवा नहीं है तो मैं वहां से फ्री में एड एर आपको प्रोवाइड करना चाहिए और वह है पीने का पानी तो पीने का साफ पानी प्रोवाइड करना चाहिए और साथ में तीसरा चीज यह है कि ट्वाइलेट तो फ्री ट्वाइलेट होने चाहिए और वह क्लीन होने चाहिए तो आगर आपके पास यह नहीं है या किसी प प्रेट्रोल पंप है वो आपको फ्री कई करने का अलाव करना चाहिए अगर यह नहीं करता है तो अगेन यह उसका राइट नहीं है यह आपका right है और साथ में ही उनके पास free aid kit होना चाहिए तो like जबी आप रस्ते पे जा रहे हो हाई वे पे जा रहे हो कुछ हो जाता है तो free aid kit वो लोग आपको first aid kit आपको free में provide करने चाहिए वो लोग एक और important चीज है हर एक petrol pump को अपना जो price है वो mention करना चाहिए अगर वो price mention नहीं हुआ है तो यह चीज गलत है आप उसके regarding भी complaint कर सकते हो साथ में उनके पास fire fighting के instrument भी होने चाहिए of course यह आग कभी भी लग सकता है और अगर वो पहले से prepared नहीं है तो यह चीज गलत है अगर आप किसी petrol pump में गए और आपको कुछ चीज सही नहीं लगा या आपको किसी regarding complaint करना है तो हर एक petrol pump में एक complaint box होना चाहिए जहां पर आप अपना complaint लिख के add कर सको यह तो हो कह सारा आपके rules और सब चीजे आपको क्या-क्या free मिलना चीजे और क्या सही तरीके से है क्या आपके rights है लेकिन इसके साथ एक और चीज होता है कुछ आपके भी rules होने चाहिए ना of course अगर आपके rules नहीं है तो मतलब नहीं बनता है तो मैं आपके rules क्या है वो भी मैं बता देता हूँ पहला चीज तो petrol pump जो है वो non smoking area है तो आप वहां पर जाके smoking नहीं कर सकते यह आपको follow करना है अगर आपने follow नहीं किया तो आपके regarding भी complaint हो सकती है दूसरा rule आपको यह follow करना है कि जबी आप petrol pump के आसपस जाते हो तो आपको phone call नहीं करना है आपको phone चालू नहीं रखना है क्योंकि वैसा करने से ब्लास्ट हो या कुछ भी हो तो petrol pump को नुकसान हो सकता है, आसपस के लोगों को नुकसान हो सकता है और ये बहुत बड़ा problem में हो सकता है तो इसके regarding आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि जब आप petrol pump पे जा रहे हो तो आपका phone या तो silent mode पे है या तो फिर आप उसी नहीं कर रहे हो इसके लिए कुछ petrol pump नॉर्मली एक device रखते है कि जब आप वहाँ पे जाओ और आपका phone चालू है तो device बजना चालू हो जाएगा वो petrol pump की safety के लिए रहता है तो आपको tension लेने का ज़रूरत नहीं है लेकिन अगें ये एक important चीज़ है जो आपको follow करना है तीसरा और important rule यह है कि जबी भी आप अपने bike में petrol add करते हो तो आपका engine off होना चीए engine on रखके petrol वैसे भी हम लोग add नहीं करते हैं लेकिन जो लोग करते है like car में इसा हो सकता है तो अगर engine off नहीं हुआ तो problem हो सकता अग लग सकता इसलिए यह आपका एक और rule है जो आपको follow करना है अगर इसके regarding कुछ आपको doubt है तो नीचे comment कर देना अगर मैंने कुछ include नहीं किया है तो वो भी नीचे आप comment कर सकते हो और किसी चीज में अगर मैं गलत हूँ तो वो भी नीचे comment करके सुधार देना thank you so much दोस्तों for watching अगर आपको यह वीडियो पसंद आता तो please do like it और अगर आपको इसे नए ज्यादा वीडियो चाहिए जिसके बारे में मैं आपको बता हूँ कि know your rights के regarding तो प्लीज मेरे चनल पर भी सब्सक्राइब कर देना और मेरे वीडियो को लाइक करते रहना thank you so much bye bye be safe ride safe